इस मूवी में सब लोगों को जेनेटिक इंजीनियरिंग किया जाता है, जिसकी वजह से हर इंसान के हाथ में टाइमर शुरू हो जाता है और जैसे ही टाइमर में टाइम खत्म हो जाता है, वो इंसान मर जाता है। जब किसी इंसान की उम्र 25 ईयर हो जाता है, उसके हाथों में एक ईयर का टाइम शुरू हो जाता है। इसका मतलब उस इंसान के पास अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए सिर्फ एक ही साल होता है। यहाँ के लोगों को जिंदा रहने के लिए टाइम अर्न करना पड़ता है। इसका मतलब ये था कि यहाँ पर सिर्फ टाइम की वैल्यू है, पैसों की नहीं। यहाँ पर एक इंसान दूसरे इंसान को अपना टाइम दे भी सकता था, अपना टाइम एक कैप्सूल में स्टोर भी कर सकता था। मूवी की शुरुआत में हम विल नाम के एक आदमी को देखते हैं जो अपने मदर के साथ डेटन शहर में रहता था। ये एक डिटो एरिया था, इसका मतलब यहाँ पर सारे लोग गरीब थे। यहाँ के लोगों को जिंदा रहने के लिए मेहनत करना पड़ता था। यहाँ के लोगों के पास 24 घंटे से ज़्यादा टाइम टाइमर में नहीं होता था। जैसा हमें पहले पता था कि 25 साल होने के बाद वहाँ के लोगों का टाइम रुक जाता है, मतलब उनका एज नहीं बढ़ता, वो बूढ़े नहीं होते। उन्हें यहाँ पर टाइम अर्न करके जिंदा रहना पड़ता था। नेक्स्ट हम देखते हैं कि विल अपने काम पे जा रहा था। रास्ते में उसे एक छोटी बच्ची मिलती है जिसका नाम माया है, जो विल से पाँच मिनट टाइम मांगता है। विल उसे पाँच मिनट का टाइम दे देता है और माया वहां से चली जाती है। विल अपने फैक्ट्री एरिया में पहुंच जाता है जहाँ पे वो काम करता है। वहां पर आकर वो देखता है कि सारी चीजों का दाम बढ़ चुका है। इसका मतलब अब ब्रेकफास्ट करने के लिए उसे पहले से ज्यादा टाइम पे करना पड़ेगा। यहाँ पर विल के साथ उसका दोस्त भी था। वह दोनों रेट्स देखकर परेशान हो जाते हैं क्योंकि रोज चीजों की रेट्स बढ़ रहे थे, ट्रांसपोर्ट के रेट्स भी। वो दोनों अपने लिए कॉफी लेके अपने अपने काम पे चले जाते हैं। रात को विल अपना सैलरी लेके फैक्ट्री से चला जाता है। विल अपने दोस्त के साथ एक क्लब में जाता है। उसकी दोस्त बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता है। उस क्लब में वो और एक आदमी को देखता है जो बहुत रिच था। उसके पास एक सेंचुरी का टाइम था। विल उसके हाथों को देखता है और उसके पास जाके उसे बोलता है कि उसे यहाँ पर नहीं होना चाहिए, यहाँ के लोग उसको मार देंगे और उसका टाइम चुरा लेंगे। मगर वो रिच आदमी विल की बातों को सीरियसली नहीं लेता है और ड्रिंक करने लगता है। तभी वहां पे एक और आदमी आ जाता है। वो उस एरिया का एक गैंगस्टर था। वो लोगों से टाइम चुरा लेता था।
उसे खबर मिल गया था कि उस बार में एक बहुत ज्यादा रिच आदमी ड्रिंक कर रहा है। वो गैंगस्टर उस बार में उस रिच आदमी को लूटने के लिए आ जाता है। उसे देखकर क्लब से सारे लोग भाग जाते हैं। विल दूर से खड़ा होकर उस गैंगस्टर को देख रहा था। वो गैंगस्टर उस अमीर आदमी को एक गेम खेलने के लिए बोलता है। ये सुनकर वो अमीर आदमी उसे बोलता है कि मैं बहुत ज्यादा ड्रिंक कर चुका हूँ, इसलिए पहले वॉशरूम जाना चाहता हूँ। वो अमीर आदमी वॉशरूम जाके बहुत उल्टियाँ करने लगता है। तब गैंगस्टर का एक आदमी वॉशरूम के बाहर खड़ा था। विल वॉशरूम के बाहर खड़े आदमी को मार देता है और उस अमीर आदमी को लेकर भाग जाता है। विल को भागता देख वो गैंगस्टर और उसके ग्रुप के लोग उन्हें ढूँढने लगते हैं। वो दोनों एक बिल्डिंग के शटर खोलते हैं और वहाँ पर छुप जाते हैं। उस बिल्डिंग में छुपकर वो दोनों गैंगस्टर पर नजर रखते हैं। यहाँ पर वो अमीर आदमी विल को अपना नाम हेनरी बताता है। वो बोलता है वो न्यू ग्रीनविच का रहने वाला है और उसका एज 105 साल है। विल हेनरी से पूछता है कि वो इतना सारा टाइम लेके यहाँ पर क्यों आया है। हेनरी उसको बताता है कि इतना ज्यादा टाइम मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता है। हेनरी बोलता है कि हर इंसान एक टाइम के बाद हर चीज से बोर हो जाता है। मैं अपनी लाइफ से बोर हो गया हूँ और ये लाइफ मैं जीना नहीं चाहता हूँ। हेनरी विल के हाथों को देखता है जहाँ पर बहुत कम टाइम था। वो दोनों वहाँ पर ड्रिंक करते हैं और सो जाते हैं। मॉर्निंग में हेनरी विल को अपना सारा टाइम दे देता है और अपने पास सिर्फ पाँच मिनट रखता है और वहाँ से चला जाता है। विल जब उठता है तो वो अपने हाथों में बहुत सारा टाइम देखता है। उसे पता चल जाता है कि उसे ये टाइम हेनरी ने दिया है। हेनरी पास के एक ब्रिज पे चला जाता है और अपने टाइम खत्म होने का इंतजार करता है। जैसे ही हेनरी के पाँच मिनट खत्म हो जाता है, वो ब्रिज से कूद के सुसाइड कर लेता है। उसके बाद विल अपने दोस्त के पास जाता है और सब कुछ बताता है उसे और अपने दोस्त को दस साल का टाइम दे देता है। दूसरी तरफ हम विल की मदर को देखते हैं जो बैंक का लोन देने के बाद डेटन सिटी वापस जाने के लिए निकल पड़ती है। पर बस ड्राइवर विल की मदर को कहता है कि बस की रेट बढ़ गया है, उसे सिटी वापस जाने के लिए एक घंटे के बदले दो घंटे का टाइम देना होगा। मगर विल की मदर के पास सिर्फ डेढ़ घंटे का टाइम ही बचा था, इसलिए वो अपने घर की तरफ भागने लगती है। उधर विल बस स्टैंड में अपनी माँ का इंतजार कर रहा था, मगर उसकी माँ बस में नहीं थी। वो अपने माँ को ढूँढने के लिए दौड़ने लगता है।
विल की माँ विल तक पहुंचने ही वाली होती है कि उसका टाइम खत्म हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। ये देखकर विल बहुत ज्यादा रोता है क्योंकि उसके पास तो सौ साल का टाइम था, मगर फिर भी वो अपनी माँ को नहीं बचा पाया। दूसरी तरफ हेनरी की डेथ का इन्वेस्टिगेशन होता है। वहां पर टाइम कीपर्स आ जाते हैं। ये टाइम कीपर्स पुलिस की तरह ही होते हैं। इन टाइम कीपर्स का काम भी क्राइम को रोकना ही होता है ताकि कोई भी टाइम की चोरी नहीं कर पाए और सभी एक ऑर्डर में रह सके। वो लोग वहां के सीसीटीवी फुटेज चेक करते हैं, मगर उन्हें कुछ भी पता नहीं चलता कि हेनरी का टाइम किसने चुराया है। दूसरी तरफ हम व्हील को देखते हैं जो टाइम जोन पार कर ग्रीनिच की तरफ जा रहा है, जहां पर सभी अमीर लोग रहते हैं। टाइम जोन मतलब सिटी का बॉर्डर। टाइम कीपर्स को पता चल जाता है कि व्हील नाम का एक आदमी टाइम जोन पार करके ग्रीनिच की तरफ जा चुका है। टाइम कीपर्स के पास अब व्हील का एक पिक्चर भी आ जाता है। ग्रीनिच में आकर विल एक बहुत बड़े फाइव स्टार होटल में रुकता है। वहां पर वो खाना खाता है। वहीं पर हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम सिल्विया था। वो एक बहुत बड़े रिच फैमिली से ताल्लुक रखती है जो वहां पे लंच कर रही थी। विल वेट्रेस से पूछता है कि यहाँ पर कोई कैसीनो है। वेट्रेस उसे कैसीनो का पता बता देती है। विल अब कैसीनो में आ जाता है पोकर खेलने के लिए। कैसीनो में विल एक आदमी से मिलता है जो लोगों को टाइम लोन दिया करता है और ये उस सिटी का सबसे ज्यादा फेमस और रिच आदमी था। ये आदमी इमॉर्टल था। विल जब कुछ लोगों के साथ पोकर खेल रहा था तब उसकी बाजी 1100 ईयर का हो जाता है। विल इस गेम को जीत जाता है। उसके बाद वो रिच आदमी अपनी बेटी से विल को इंट्रोड्यूस कराता है। ये वही लड़की है जो रेस्टोरेंट में लंच कर रही थी। सिल्विया विल को अपने घर में एक पार्टी के लिए इनवाइट करती है। विल उस पार्टी में जाने के लिए एक शानदार कार खरीदता है और उसमें बैठकर पार्टी में चला जाता है। विल के पास अब बहुत सारा टाइम था जिससे वो बहुत कुछ खरीद सकता था। वो अमीर आदमी अपने पूरे फैमिली के साथ विल को इंट्रोड्यूस कराता है। टाइम कीपर्स को विल का लोकेशन पता चल जाता है। टाइम कीपर्स पार्टी में पहुंच जाते हैं और विल को पकड़ लेते हैं। उससे सारे इन्वेस्टिगेशन करने लगते हैं। टाइम कीपर्स का हेड जिसका नाम रे था वो विल से पूछता है कि इतना सारा टाइम तुम्हारे पास कहाँ से आया।
विल उस हेड को पूरी कहानी बताता है कि हेनरी नाम का एक आदमी ये टाइम उसे गिफ्ट दिया है। ये बात टाइम कीपर्स बिलीव नहीं करते हैं और उसका सारा टाइम ले लेते हैं, सिर्फ दो घंटे का टाइम छोड़ देते हैं। तभी सिल्विया और उसके फादर को पता चल जाता है कि विल एक चोर है और वो डेटन नाम की एक शहर में रहता है। तभी विल टाइम कीपर्स को मारते हैं और सिल्विया के ऊपर गन पॉइंट करके कार लेके वहां से भाग जाते हैं। टाइम कीपर्स उसका पीछा करते हैं, मगर विल उन लोगों को डिस्ट्रैक्ट करके वहां से भाग जाते हैं। सिल्विया विल से कहता है, मुझे तुम पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए था, मेरे फादर की बात माननी चाहिए थी। तभी विल सिल्विया को बताता है डेटन एरिया जो कि विल का एरिया है, जहाँ पे लोग टाइम की वजह से मर जाते हैं, वहाँ पे सब कुछ उसकी फादर की वजह से होता है, जो कि लोगों को इंटरेस्ट लेके टाइम लोन पे देता है। उसी टाइम उनकी कार के नीचे कुछ आ जाता है, जिसकी वजह से उनकी कार का टायर पंक्चर हो जाता है और कार का एक्सीडेंट हो जाता है और वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। वहां पर वही गैंगस्टर आ जाते हैं जो विल का पीछा कर रहा था। विल के टाइम को चेक करता है, जिसके पास सिर्फ दो मिनट का टाइम था। देन सिल्विया के टाइम चेक करता है, जिसके पास बहुत सारा टाइम था। वो गैंगस्टर्स सिल्विया के टाइम को चुरा लेता है और पुलिस के सायरन की आवाज सुनकर वहां से भाग जाते हैं। दोनों को होश आता है तो सिल्विया अपने हाथों में टाइम देखकर हैरान हो जाती है। विल अपने दोस्त के घर जाता है, जिसको उसने दस साल का टाइम दिया था। दोस्त की वाइफ उसे बताता है, तुमने उसे जो दस साल का टाइम दिया था, उसी खुशी में उसने बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लिया था, इस वजह से उसकी मौत हो गई है। विल को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तब उसकी नजर सिल्विया की इयररिंग पे पड़ता है, जिसे बेच के वो दो दिन का टाइम ले लेता है। उसके बाद विल सिल्विया को अपने घर ले जाता है। वहां पे सिल्विया करीब से वहां के लोगों की जिंदगी को देखता है, कैसे लोगों को डेली जिंदा रहने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ता है। नेक्स्ट डे सिल्विया के फादर ने बैंक में टाइम जमा नहीं करवाया था। विल सिल्विया के साथ बाहर निकलता है और सिल्विया को बोलता है, तुम अपने घर वापस जाओ। मगर सिल्विया उसे कहता है, मैं घर वापस नहीं जाऊंगी, हम दोनों मिलकर इस टाइम जोन को बदल सकते हैं। इससे बहुत ज्यादा गरीब लोगों का भला होगा जो डेटन जैसे पुअर एरिया में रहते हैं। विल सिल्विया को कहता है, इसमें बहुत ज्यादा खतरा है। विल सिल्विया को अपने फादर को कॉल करने के लिए बोलता है।
तभी वहां पर टाइम कीपर का हेड रे आ जाता है, जिस पर सिल्विया गन से गोली चला देता है। विल रे को कुछ टाइम दे देता है और उसकी गाड़ी लेके भाग जाता है। सिल्विया विल से पूछता है, तुमने उसे टाइम क्यों दिया? विल उसे बताता है, उसके पास टाइम बहुत कम था और जब तक उसका साथी उसके पास पहुंचता तब तक वो मर चुका होता। टाइम कीपर्स का हेड रे अपनी सारी सैलरी एक कैप्सूल में जमा किया करता था और खुद सिर्फ एक दिन का टाइम लेकर ही घुमा करता था। नेक्स्ट सीन में रे को सिल्विया के फादर के ऑफिस में देखते हैं, जहां पर वो अपनी बेटी को अरेस्ट ना करने के लिए रे को रिश्वत दे रहा था। मगर रे कहता है कि जितना विल रिस्पॉन्सिबल है उतना ही सिल्विया भी रिस्पॉन्सिबल है और उसे कोई बचा नहीं सकता। सिल्विया विल के साथ मिलके अपने फादर के बैंक में चोरी करने का डिसाइड करती है। उस बैंक में बहुत ज्यादा टाइम कैप्सूल था। नेक्स्ट हम देखते हैं कि वो दोनों बैंक में पहुंच गए हैं। वहां पे कैप्सूल की चोरी करके गरीब लोगों में बांट देते हैं। सभी गरीब लोग उन कैप्सूल पर टूट पड़ते हैं। उधर सिल्विया के फादर को पता चल जाता है कि उसकी बेटी और विल मिलकर बैंक में चोरी किया है। नेक्स्ट डे सिल्विया और विल को एक होटल रूम में देखते हैं। रे और उसके साथी सिल्विया और विल के पास पहुंच जाते हैं, मगर वो दोनों विंडो से कूद के भाग जाते हैं। रे उन दोनों को भागते हुए देख लेते हैं। वो दोनों एक बस में चढ़ के भाग जाते हैं। देन विल और सिल्विया एक अच्छे से होटल में रुकते हैं। गैंगस्टर डेटन के लोगों से विल और सिल्विया के बारे में पूछता है, क्योंकि विल और सिल्विया पर दस साल का इनाम था। वहां पे एक आदमी गैंगस्टर को उन दोनों का पता बता देते हैं। वो गैंगस्टर अपने साथियों के साथ विल और सिल्विया के पास पहुंच जाते हैं। होटल रूम में आकर उन दोनों को वो गैंगस्टर पकड़ लेता है। वो गैंगस्टर विल को हैंड रेसलिंग के लिए बोलता है। विल हैंड रेसलिंग में गैंगस्टर से सारा टाइम ले लेता है। गैंगस्टर के पास कुछ ही सेकंड्स टाइम बाकी रहता है। विल गैंगस्टर के सारे साथी को मार देते हैं और गैंगस्टर का भी टाइम खत्म हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद विल और सिल्विया वहां से भाग जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि बैंक में टाइम का लोन रेट बढ़ गया है। विल समझ जाता है कि ग्रीनिच के लोग गरीब लोगों में टाइम बांट रहे हैं, वो भी हाई इंटरेस्ट में। ये देखकर सिल्विया विल को बोलता है, मैं अपने फादर के पास जाऊंगी और टाइम चुरा के सारे गरीब लोगों में बांट दूंगी। नेक्स्ट डे सिल्विया अपने फादर के पास जाती है और उन्हें बोलती है, मैं सरेंडर करने आई हूँ। तभी विल उसके फादर के पीछे खड़ा था गार्ड के वेस में। विल सिल्विया के फादर को गन पॉइंट में रख के वहां से लेके जाता है जहां पे टाइम को रखा हुआ था। वहां पे एक कैप्सूल था जिसमें वन मिलियन ईयर जमा था।
विल सिल्विया के फादर को बोलता है कि मैं ये टाइम गरीब लोगों में बांट दूंगी। सिल्विया के फादर विल को बोलता है कि ये सही नहीं होगा। वो इन दोनों को ये करने से मना करते हैं, लेकिन वो दोनों कैप्सूल लेके वहां से भाग जाते हैं। ये खबर टाइम कीपर्स के हेड रे को पता चल जाता है। रे उन दोनों का पीछा करते हैं, मगर विल और सिल्विया भागकर डेटन शहर पहुंच जाते हैं। तभी रे उन दोनों पर अपने गाड़ी से अटैक करता है, जिससे दोनों का गाड़ी बंद हो जाता है। विल गाड़ी से उतरता है और टाइम कैप्सूल माया को दे देता है, जिसको उसने पाँच मिनट का टाइम दिया था। विल उसे कहता है ये टाइम वो सारे गरीब लोगों में बांट दे। रे विल पे गन पॉइंट करता है, लेकिन माया टाइम बांटना शुरू कर देती है और बहुत हंगामा शुरू हो जाता है। और इसी चीज का फायदा उठा के विल और सिल्विया वहां से भाग जाते हैं। उन दोनों को भागते हुए देखकर रे कार में दोनों का पीछा करते हैं। रे उन दोनों के सामने गन लेके खड़ा हो जाता है। यहाँ पर तीनों के पास ही टाइम बहुत कम था। विल ये समझ जाता है कि रे भी डेटन का ही रहने वाला है और वो नहीं चाहता था कि डेटन से कोई बाहर निकले और रिच बन जाए, और अगर कोई ग्रीनिच में गया तो वो अमीर बन के गरीबों में टाइम बांट देगा और इससे सारा सिस्टम खराब हो जाएगा। गरीब और रिच में कोई भी डिफरेंस नहीं रहेगा। विल रे से उसके दिए हुए टाइम वापस मांगता है। रे अपने हाथों को देखता है तो उसके पास सिर्फ कुछ ही सेकंड्स का टाइम था और रे का टाइम आउट हो जाता है तो वो मर जाता है। विल भाग के रे के कार से उसका सैलरी ले लेता है, जिससे उनके पास काफी टाइम आ जाता है। टीवी में न्यूज दिखाया जाता है कि डेटन के सभी लोग ग्रीनिच की तरफ जा रहे हैं। वन मिलियन टाइम का कैप्सूल बांटने की वजह से सारा सिस्टम खराब हो चुका है। टाइम कीपर्स ऑफिस में ये सब कुछ देख रहे थे और वो समझ जाते हैं कि अब वो लोग कुछ नहीं कर सकते। वो लोग अपना जॉब छोड़ के घर वापस चले जाते हैं। विल और सिल्विया को हम एक बैंक के बाहर खड़े देखते हैं, मतलब वो दोनों फिर से बैंक में रॉबरी करने वाले हैं। इसके साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर ये कहानी सुन के आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.